जय हिंद साथियों, welcome है आप सभी का Vijaypath Education Palampur में। आज Reasoning का सेट टू आप सबके लिए रहेगा, जिसमें हिमाचल पुलिस की जो परीक्षा 2022 में होने जा रही है 27 मार्च को, उसके रिगार्डिंग Reasoning का ये प्रैक्टिस सेट टू आप सभी के लिए रहेगा। 16 क्वेश्चन आपको Reasoning के आपके एग्ज़ाम में आते हैं, तो आप चेक करें कि इस सेट में आप कितने मार्क्स लेके आ सकते हैं, जिसमें से आपके मेनली क्वेश्चन रहते हैं पज़ल के, और आपका जो मेजर चैप्टर रहता है वो आपका डायरेक्शन है, ब्लड रिलेशन है, पज़ल से क्वेश्चन आते हैं। तो आप एक बार चेक करें कि आपके कितने मार्क्स यहाँ पे बनते हैं। तो जल्दी से आप सभी हमारे साथ जुड़ जाएं, वीडियो स्टार्ट होने वाली है। जल्दी से आप एक बार शेयर कर दें इस वीडियो को। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को हम। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है पजल से रिलेटेड क्वेश्चन ये रहेगा, जिसमें पजल के पांच मेनली क्वेश्चन आप सभी के लिए पूछे जाते हैं। सबसे पहले पजल जो है वो बिल्कुल सिंपल सी पजल आज आपके लिए इस सेट में डाली गई है, बिल्कुल बेसिक सी पजल है ये। जल्दी से आप इस सभी क्वेश्चंस को एक बार सॉल्व करके देखें कि क्या आपसे ये पजल बन रही है या नहीं बन रही है। बिल्कुल सिंपल सी पजल है, जिसमें आपको बताया गया है कि टोटल छः व्यक्ति हैं, A B C D E और एफ। ये सोमवार से रविवार तक सप्ताह के अलग-अलग छः दिनों में एक परीक्षा में जाते हैं और एक दिन जो है वो किसी एक दिन को क्या है, अवकाश है, छुट्टी है। तो यहाँ से आपको ये बताना है कि कौन क्या हमारा पैटर्न इसका यहाँ पे बनेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो चीज़ हमेशा फिक्स होती है वो चीज़ आपको यहाँ पे लिखनी होती है। तो मंडे से संडे तक जो है वो आपके डेज फिक्स हैं। बिल्कुल सिंपल सी पजल है। सबसे पहले आ जाएगा मंडे, फिर आ जाएगा ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, उसके बाद है फ्राइडे, उसके बाद है सैटरडे और उसके बाद है संडे। ये आ गए हमारे टोटल डेज। इसमें से किसी एक दिन को जो है वो छुट्टी भी है। अब आगे हमारे पास जो कंडीशन यहाँ पे बताई गई है उसी को आपको सॉल्व करना है। सबसे पहली कंडीशन में बोला गया है बी सोमवार को परीक्षा में जाता है, ठीक है। तो मंडे को दिन, सोमवार के दिन कौन जाता है यहाँ पर, बी जाता है। ये चीज़ तो होगी हमारी फिक्स। उसके बाद हमें बताया गया है कि डी जो है वो गुरुवार को परीक्षा में नहीं जाता है, तो इसका मतलब कि थर्सडे को जो है वो डी परीक्षा में नहीं जाएगा। तो इस लाइन को अभी छोड़ते हैं। उसके बाद एफ वह व्यक्ति नहीं है जो सी के बाद परीक्षा में शामिल होता है, इसको भी छोड़ देते हैं अभी तक, क्योंकि जहां से आपको हिंट मिलेगा वहीं से आपको क्वेश्चन करना है। आगे एक लाइन बोली गई है केवल ई और एफ छुट्टी के बाद परीक्षा में शामिल होते हैं। इसका मतलब कि जिस दिन छुट्टी है उसके अगले दिन और उससे भी अगले दिन सिर्फ दो ही व्यक्ति जाते हैं जिनका नाम है ई और एफ। तो इसका मतलब है कि फ्राइडे को जो है वो हमारी छुट्टी रहेगी, हॉलीडे रहेगी फ्राइडे को। तो फ्राइडे के बाद दो दिन जो हमारे बचे, पहले दिन हमारा जाएगा ई और उससे अगले दिन जाएगा हमारा एफ। तो ये चीज़ तो होगी फिक्स। उसके बाद यहाँ पे एक नेक्स्ट लाइन बोली गई है, ए अवकाश से दो दिन पहले जाता है। इसका मतलब अगर मैं फ्राइडे को अगर हॉलीडे मना रहा हूँ तो दो दिन पहले ए जाएगा। तो इसका मतलब थर्सडे और वेडनेसडे से पहले वाला जो दिन है, इसका मतलब ट्यूसडे, तो ट्यूसडे सॉरी एक मिनट, ए जो है वो अवकाश के दो दिन पहले जाता, मतलब जिस दिन छुट्टी है उससे दो दिन पहले जाता। तो सॉरी यहाँ पे वेडनेसडे का दिन आ जाएगा, ए इस दिन जाएगा क्योंकि छुट्टी से एक दिन पहले दूसरे दिन पहले, तो दो दिन पहले ये जाता है, ठीक है। उसके बाद ना तो शनिवार ना ही रविवार को छुट्टी, यहाँ यहाँ तक हमारी कंडीशन क्लियर है। उसके बाद एक लाइन बोली गई है कि एफ वह व्यक्ति नहीं है जो सी के बाद ठीक परीक्षा में शामिल होता है। तो सी तो अभी कहीं पे भी आ सकता है, लेकिन एक और कंडीशन हमारी पिछली थी प्रीवियस वाली कि डी जो है वो गुरुवार को नहीं जाता। इसका मतलब डी जो है वो थर्सडे को नहीं जाएगा, तो एक ही पोजीशन बच रही है इसके लिए, वो है हमारे पास ट्यूसडे। तो ट्यूसडे को कौन जा रहा है, डी जाएगा, फिर एक हमारा सी बच जाएगा, तो सी जाएगा हमारा थर्सडे को। तो ये सारी की सारी आपकी पजल की फॉर्मेशन हो गई है। आपको कंडीशन जो है वो वन बाय वन यहाँ से स्टार्ट करनी है। पांच क्वेश्चन इसके बेसिक से पूछे जाते हैं, इसी पजल से आपको ये क्वेश्चन बताने हैं। पहला क्वेश्चन है, अवकाश किस दिन है, इसका मतलब है कि छुट्टी किस दिन है, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो अभी जो हमने निकाली थी छुट्टी जो है वो शुक्रवार को है, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जल्दी से आप इसका भी आंसर करें, कौन मंगलवार को परीक्षा में शामिल होता है। डायरेक्ट क्वेश्चन दिया गया था ये, और ये बिना पजल को सॉल्व किए ही आप यहाँ पे बता सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको पजल सॉल्व करनी है, पांच में से एक क्वेश्चन आपका ऐसा भी होता है जो डायरेक्ट क्वेश्चन से ही पूछ लिया जाता है, क्योंकि आपको ये चीज़ बताई गई थी, सॉरी मंगलवार यहाँ पे बताया गया, तो मंगलवार को जो है वो डी गया था, तो कुछ चीज़ें जो है वो डायरेक्ट आपको क्वेश्चन में भी बताई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, रविवार को कौन सा व्यक्ति जाता है, तो रविवार को जो है वो जाता है एफ, तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है सी किस दिन परीक्षा को जाता है, तो ये भी हमने निकाला था थर्सडे, यानी कि सी जो है वो जाता है आ, हमारा वीरवार को, गुरुवार हम जिसको बोलते हैं, तो ऑप्शन ई जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद एक और क्वेश्चन है इसी से ही, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असत्य है? कौन सा युग्म जो है वो असत्य है, यहाँ पे गलत है। तो ई जो है वो शनिवार को जाता है, तो ये तो लाइन हमारी ठीक थी। डी मंगलवार को जाता है, ये भी ठीक थी। उसके बाद ए गुरुवार को जाता है, तो नहीं, ये लाइन हमारी गलत है। आप देख सकते हैं कि ए जो है वो किस दिन जाता है, तो ए हमारा किस दिन जा रहा है, बुधवार को जा रहा है, वेडनेसडे को यहाँ पर ए जो है वो जा रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये वाली लाइन जो यहाँ पे हमसे पूछी गई है ये हमारी लाइन गलत है, तो ऑप्शन सी इसका एक्यूरेट आंसर रहेगा। तो बिल्कुल छोटी सी पजल यहाँ पे मैं आज आपके लिए लेके आया था, इसी से आप यहाँ पे प्रैक्टिस स्टार्ट करें। पजल इतना आसान तो नहीं है कि जल्दी से आपके सामने बन के तैयार हो जाएगी, बस आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उसी से ही पजल के सबसे ज़्यादा बनने के चांसेस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सीरीज़ का ये क्वेश्चन रहेगा, जल्दी से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करें कि आपका इसका आंसर रहता है। पैटर्न भी आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पे डायरेक्ट सॉल्व करके आपके लिए बता रहा हूँ। यहाँ पे बताया गया है सबसे पहले आपके पास है 14, उसके बाद है आपके पास 27, उसके बाद है यहाँ पे 52, उसके बाद 101 और लास्ट में है 198। तो यहाँ पे हमारा जो पैटर्न है वो धीरे-धीरे वैल्यू जो है वो छोटी से काफ़ी बड़ी हो रही है। तो अगर आपने सीरीज़ की वीडियो जो है वो अगर आपने देखी होगी तो मैंने आपको बताया था अगर वैल्यू छोटी से काफ़ी बड़ी में चली जाए, जैसे 14 से 198 में जाएगी, तो इसमें हमेशा मल्टीप्लाई का ही रूल चलता है। तो आपको डायरेक्ट देखने से पता चल रहा है कि 14 का अगर मैं डबल करूँगा तो वो 28 होता है, तो 27 उसके आसपास है, इसका मतलब माइनस के बंद कर दिए। फिर 27 का मैं डबल करूँगा, 27 को 2 से अगर मैंने मल्टीप्लाई किया तो 54 होता है, 54 में से 2 चले जाएंगे तो 52। अब मेरा पैटर्न बन गया, मल्टीप्लाई 2, पहले माइनस वन फिर माइनस टू, मल्टीप्लाई टू माइनस के थ्री, उसके बाद मल्टीप्लाई टू माइनस के फोर, तो लास्ट में पैटर्न क्या लगेगा, मल्टीप्लाई टू माइनस के फाइव। तो जब आप इस चीज़ को सॉल्व करेंगे तो आपके पास निकल के आएगा 391, जो कि आपका ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल एक्यूरेट आंसर रहेगा। तो पैटर्न आपको यहाँ पे पता चल गया, उससे आपका आंसर आएगा 391। अगला एनालॉजी का हमारा क्वेश्चन रहेगा, इसको भी आप यहाँ पे सॉल्व करें जल्दी से। सबसे पहले आपके सामने ये बताया गया है कि टू अपॉन थ्री जो है इसका डायरेक्ट रिलेशन किसके साथ बन रहा है, 19 और डिवाइड बाय 29 के साथ बन रहा है। तो आप क्या पैटर्न यहाँ पे लगाएंगे, ना तो 2 का स्क्वायर बनता है ना तो क्यूब बनता है 19 के आसपास। तो आप ये पैटर्न लगा सकते हैं कि 2 को अगर 10 से मल्टीप्लाई करते हैं 20 और उसमें से माइनस वन कर देंगे तो 19। वैसे इसमें भी आप यही सेम पैटर्न लगा के देखें, 3 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे 30, 30 से एक चला जाएगा तो 29, तो बात बन गई यहाँ पे। तो अगला जो हमारा है एट बाय सेवन, उसको भी एज इट इज़ करेंगे, मल्टीप्लाई टेन माइनस के वन, मल्टीप्लाई टेन माइनस के वन। तो आंसर क्या आएगा, एटी में से वन जाएगा सेवेंटी नाइन और सेवेंटी में से वन जाएगा सिक्सटी नाइन, तो seventy nine by sixty nine. तो यहाँ पे पजल करने वाले आपके ऑप्शन है। जल्दबाजी में आपने जो आपकी ओ एम आर शीट है उसमें आपने जल्दबाजी में टिक नहीं करना है, क्योंकि जो आपके कंप्यूटर के एग्ज़ाम होते हैं, जो आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होते हैं, वहाँ पे तो आप अपना ऑप्शन चेंज कर सकते हैं जब तक आपके पास टाइम है। लेकिन ओ एम आर की आ, सबसे ज़्यादा डिसएडवांटेज ये है कि अगर आपने किसी को सर्कल कर दिया, डार्क सर्कल कर दिया, तो फिर आपका वो क्वेश्चन आप उस चीज़ को चेंज नहीं कर सकते, फिर वही आपका आंसर वैलिड माना जाएगा। अगर आप दो जगह पे टिक कर देते हैं तो इसका मतलब आपका वो क्वेश्चन सारा का सारा कैंसिल हो गया। तो seventy nine upon sixty nine option C जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जल्दी से इसका भी आंसर आप बताएँ। निम्नलिखित में से दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर को आपको यहाँ पे बताना है कि जो सबसे अलग है ओड, यहाँ पे ऐसा कौन सा है जो किसी के साथ मैच नहीं करता है। तो इसका जो आंसर हमारा रहेगा वो एक कोडिंग की फॉर्मेशन में नहीं है, ये एक फुल फॉर्म की फॉर्मेशन में रहेगा। सबसे पहला जो ऑप्शन है एसएसए, आपने सुना होगा सर्व शिक्षा अभियान इसको बोलते हैं। उसके बाद आरएमएसए है, उसको राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान बोलते हैं। रूसा जो कि आपके कॉलेज में अप्लाई होता है, राष्ट्रीय उच्च स्तर शिक्षा अभियान। और नासा जो है ये हमारी एक स्पेस एजेंसी है, तो नासा जो है वो इस सभी के साथ मैच नहीं करती है, इसलिए ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद बात करते हैं अगला क्वेश्चन है, डिक्शनरी का क्वेश्चन आपके सामने ये रहेगा। शब्दों को शब्दकोश के अनुसार आपको क्रम में लिखना है कि कौन सा अक्षर सबसे पहले आएगा। तो आपके सामने पांच अक्षर बताए गए हैं, क्लोन, क्लाइमेट, कल्टर, क्रिएट और क्लैप्ड। तो जब आप इस चीज़ को यहाँ पे बनाएंगे तो आप देख सकते हैं कि पहले दो अक्षर जो हैं वो नॉर्मल सब में कॉमन है और सी एल सी एल सब में कॉमन है। उसके बाद आएगा सबसे पहले ए, तो इसका मतलब फाइव हमारा सबसे पहले आएगा, तो सारे ऑप्शन में फाइव है। और लास्ट जो है वो हमारा आएगा ये फोर्थ वाला, क्योंकि यहाँ पे सी और आर है। इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन हमारा डायरेक्ट कट गया क्योंकि इसमें लास्ट में थ्री है, बट लास्ट में हमारे पास फोर आएगा। उसके बाद ये तो आ जाएगा फर्स्ट नंबर पे सी एल ए, उसके बाद सी एल आई की बारी है, ये आ जाएगा सेकंड नंबर पे, ठीक है। तो डायरेक्ट आंसर मिल गया हमारे पास फाइव टू, तो पांचवा जो है वो पहले नंबर पे और सेकंड सेकंड नंबर पे, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। जल्दी से एक बार इस क्वेश्चन को भी आप ट्राई करें।
मिसिंग करेक्टर का ये क्वेश्चन आपके सामने है। यहाँ पे कोई ना कोई एक पैटर्न जो है वो पहले वाले ग्रुप में, दूसरे वाले ग्रुप में लगा है, उसी के अकॉर्डिंग आपको तीसरे वाले ग्रुप का भी आंसर बताना है। तो यहाँ पे जो हमारा पैटर्न लगा है वो यहाँ पे तीन को दो से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स, और इस फोर को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे तो टेन आ जाएगा। वैसे ही तीन को चार से गुणा करेंगे बारह, बारह और प्लस के पाँच करेंगे तो सत्रह। वैसे ही दो को पाँच से गुणा करेंगे दस, दस और आठ अगर ऐड करते हैं तो वो बनते हैं हमारे अठारह। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कोडिंग डिकोडिंग से सबसे इजी क्वेश्चन आज मैंने आपके सामने ये डाला है। लाइट का कोड आपको बताया गया है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ L I G H T. Light का कोड जो है वो आपके सामने दिया गया है के एच एफ जी और S, K H F G S. तो के के आगे आता है एल, इसका मतलब एल से मैं एक पीछे गया हूँ। फिर आई के पीछे एच आता है, उसके बाद जी के पीछे एफ आता है, एच के पीछे जी आता है और टी के पीछे एस आता है। तो इसका मतलब सभी में हमारा माइनस वन जो है यहाँ पे काउंट हो रहा है। तो वैसे आपको साउंड में भी एस ओ यू एन और डी, साउंड में भी एक एक अक्षर जो है वो आपको पीछे लेके जाना है। तो एस से जब आप एक पीछे जाएंगे तो आपके पास क्या मिलेगा यहाँ पे आर, ओ से एक पीछे जाएंगे तो आपको मिलेगा एन, उसके बाद यू से जब आप एक पीछे जाएंगे तो आपको मिलेगा टी, एन से पीछे जाएंगे एम, ओ से पीछे जाएंगे तो सॉरी यहाँ पे साउंड है डी है तो डी से एक पीछे जाएंगे तो C, R N T M C, R N T M C. तो ऑप्शन ए हमारा ये मैच करेगा, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन में आपको बताया गया है कि प्रिया का जन्म 11 अप्रैल को हुआ है, उस दिन मंगलवार था और उसी साल रानी का भी जन्मदिन हुआ है और 31 अगस्त को उसका जन्म हुआ है। तो आपको बताना है कि 31 अगस्त को कौन सा दिन था, मतलब रानी का जब जन्म हुआ उस दिन कौन सा आपका डे था। तो बिल्कुल सिंपल सा मेथड है इसको सॉल्व करने का। सेम ईयर में आपको सिर्फ और सिर्फ गैप यहाँ पे ढूंढना होता है डेज के बीच का। तो आपको बोला गया है सबसे पहले यहाँ पे 11 अप्रैल से कहाँ तक जाना है आपने, 31 अगस्त तक आप यहाँ पे जाएंगे, 31 अगस्त तक जाना है। तो अप्रैल हमारा 30 दिनों का होता है, उसमें से 11 दिन हमारे बीत चुके हैं, तो 30 में से हमारे दिन कितने बच गए, 19 दिन बच गए।
अप्रैल के बाद मई आएगा, मई इकतीस दिनों का, उसके बाद मई, फिर जून तीस दिनों का, जुलाई इकतीस दिनों का और अगस्त वैसे इकतीस दिनों का होता है और हमसे भी इकतीस अगस्त पूछा गया है, इसलिए हम यहाँ पर इकतीस लिखेंगे। अब जिनको इस चीज़ को सॉल्व करना आता है, सेवन के पेयर की फॉर्मेशन में हम इस चीज़ को ब्रेक करते हैं। नाइनटीन को आप एज इट इज़ रहने दो, इकतीस जो है वो अट्ठाईस दिनों में टूट जाएगा, हफ्तों में कभी भी दिन चेंज नहीं होता, इसलिए इसका तीन रिमाइंडर बचेगा, तीस का दो रिमाइंडर बचेगा, फिर इकतीस और इकतीस का तीन तीन रिमाइंडर बचेगा। तो उन्नीस और दो हमारे हो गए इक्कीस, फिर से हफ्तों में चेंज हो गए, तीन और तीन छः और तीन नौ, तो टोटल नाइन बन गया। इसको भी जब आप हफ्तों में तोड़ेंगे तो सात और प्लस दो, सात कट गया, हमारे पास आंसर कितना बचा, प्लस के दो। इसका मतलब अगर ग्यारह अप्रैल को मंगलवार है तो मंगलवार के दो दिन आगे जाना है, तो बुधवार और वीरवार। तो इसका मतलब है कि ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट आंसर रहेगा। इसका मतलब कि रानी का जब जन्म हुआ उस दिन कौन सा दिन था, थर्सडे, गुरुवार या फिर वीरवार था। अगला क्वेश्चन है बिल्कुल सिंपल सा, इसी टाइप का आपको एक लंबा सा क्वेश्चन भी यहाँ पर आ सकता है। ये सिर्फ आपको एक ट्रायल की फॉर्मेशन में ये क्वेश्चन यहाँ पे डाला गया है, वैसे बेसिकली इस टाइप का क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, बट आपसे इसमें कुछ चाइनीज़ कोडिंग का क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर पूछा जा सकता है। तो कौन से अक्षरों का प्रयोग करके इनमें से जो ऑप्शन है वो नहीं बनाया जा सकता, स्टेटमेंट के थ्रू कौन सा ऐसा अक्षर है जो नहीं बनाया जा सकता, तो इसका राइट आंसर रहेगा स्टार्ट, क्योंकि स्टेटमेंट में कभी भी ए नहीं आता है, आर नहीं आता, लेकिन स्टार्ट में जो है वो ए भी है, आर भी है, तो इसलिए हम स्टेटमेंट अक्षर से, उनके अक्षर से हम स्टार्ट नहीं बना सकते, स्टार्ट को वर्ड हम नहीं बना सकते, इसलिए ऑप्शन सी हमारा एक्यूरेट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ब्लड रिलेशन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुकेत की तीन पुत्रियाँ हैं और प्रत्येक पुत्री का एक भाई है, तो आपको बताना है कि परिवार में कुल कितने पुरुष हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा गलती जो है वो की जाती है स्टूडेंट्स के द्वारा, क्योंकि यहाँ पे बताया गया है कि कोई एक आदमी है सुकेत, उसकी तीन बेटियाँ हैं। ये इसने एक तीन बेटियाँ बना दी, ये पहली वाली, ये दूसरी और ये तीसरी। अब यहाँ पे बोला है और प्रत्येक पुत्री का एक भाई है, मतलब जितनी भी बहनें हैं तो उनका क्या है, एक एक भाई है। एक एक भाई होने का मतलब है कि इन सभी का ही एक भाई है। तो ये पहली बहन का भाई बन गया, दूसरी का भी, तीसरी का भी।
क्योंकि यहाँ पे जब प्रत्येक पुत्री की बात की गई है, इस, इसका मतलब है कि कोई भी अगर किसी एक का भाई है तो वो दूसरी का भी भाई ही लगेगा, क्योंकि सगे में तो वो भाई ही लगता है। तो यहाँ पे एक लड़का तो ये आ गया और एक खुद कौन हो आएगा, सुकेत आएगा। इसलिए परिवार में टोटल कितने पुरुष आ जाएंगे, मेल कितने आ जाएंगे, दो आ जाएंगे। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी यहाँ पर रहेगा। अगला लास्ट क्वेश्चन है हमारा डायरेक्शन से, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। आपको बोला गया है एक आदमी 9 किलोमीटर पूरब की ओर जाता है, इस पॉइंट से चलना स्टार्ट किया, ईस्ट की तरफ जा रहा है 9 किलोमीटर, उसके बाद 12 किलोमीटर वो दक्षिण की तरफ चला जाता है, नीचे चला जाता है 12 किलोमीटर। तो आपको बोला है कि स्टार्टिंग से लेके अंतिम बिंदु की दूरी जो है वो आपको यहाँ पर बतानी है। तो ये वाला जो आपका डिस्टेंस रहेगा ये चीज़ आपको बतानी है। तो पाइथागोरस थ्योरम हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। पाइथागोरस थ्योरम होता है हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, तो वो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, उसके बाद बेस का स्क्वायर और प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो 9 का स्क्वायर करेंगे 81, 12 का स्क्वायर करेंगे 144, दोनों को ऐड करके आएगा 225। तो ये एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई। अब स्क्वायर हटाना है तो दोनों तरफ रूट लगाया जाता है, तो 225 जो है वो हमारा किसका रूट आ जाएगा, वो आ जाएगा 15 का रूट। तो डिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कितना डिस्टेंस आ जाएगा, 15 किलोमीटर। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। I hope आपको आज की क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। आप हमारे साथ बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें जो भी हमारे स्टेट लेवल और सेंटर गवर्नमेंट के जितने भी एग्ज़ाम निकलते हैं आप उन सबको यहाँ पर कवर कर सकते हैं। हमारे प्री फाउंडेशन के कोर्स भी स्टार्ट हो चुके हैं, उनको भी आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। अ, अगर आप हिमाचल पुलिस के लिए मोक परचेज करना चाहते हैं तो Vijaypath Education ऐप आप प्ले, प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और वहाँ पे कूपन कोड आप लगा सकते हैं होली 22, जिसमें आपको 22% का डायरेक्ट डिस्काउंट जो है वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो जल्दी से आप प्ले स्टोर से Vijaypath Education ऐप जो है वो आप डाउनलोड करें और वहाँ से आप हिमाचल पुलिस के लिए मोक जो है वो परचेज़ कर सकते हैं, जहाँ से आपकी प्रैक्टिस जो है वो और ज़्यादा अच्छी हो सके। आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी आप जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, study notes, Himachal जी के और जो भी आपके डेली के करंट अफेयर रहते हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आपके सामने जो नंबर दिया गया है इस नंबर के ऊपर भी आप मैसेज करके व्हाट्सएप और टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जल्दी ही नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।